दोस्तों, आज हम एक और स्पोकन स्ट्रक्चर पढ़ने जा रहे हैं। तो ये जो स्पोकन स्ट्रक्चर है, इसका पहले हम प्रेजेंट पार्ट देखेंगे। तो आइए देखते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है आपके सामने वो है कि सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर आएगा प्रीफर या फिर PREFERS, फिर फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, फिर ऑब्जेक्ट, फिर आएगा टू, फिर अगेन आएगा फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, फिर आएगा ऑब्जेक्ट। पहचान की बात करें तो पहचान होती है से ज़्यादा पसंद करता है या फिर से अधिक पसंद करता है। जो प्रीफर है वो आता है आई वी यू दे या प्लुरल नेम्स यानी बहुवचन के साथ, और PREFERS जो है वो आता है he she it singular name यानी एक वचन के साथ। अब एग्जाम्पल से इसको समझते हैं, क्लियर करते हैं, देखते हैं। जैसे फर्स्ट है, कुछ विद्यार्थी पढ़ने से ज़्यादा फ़िल्में देखना पसंद करते हैं। से ज़्यादा के लिए ये टू आएगा, ठीक है। तो कुछ विद्यार्थी हमें सबसे पहले सब्जेक्ट चाहिए रूल के हिसाब से, तो कुछ विद्यार्थी हमें साफ साफ दिख रहा है ये सब्जेक्ट है, तो आप लिखेंगे सम स्टूडेंट्स। अब क्योंकि स्टूडेंट जो है वो ज़्यादा हैं तो आप जाएँगे प्रीफर के साथ, क्योंकि ये प्लुरल यानी बहुवचन है, ठीक है। तो सम स्टूडेंट्स प्रीफर, फिर फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी बोल रहा है रूल, इसके बाद क्या बोल रहा है रूल, फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। तो भाई पसंद करने के लिए आपने प्रीफर लगा दिया। अब क्या आ रहा है देखना, तो देखना के लिए आप क्या लगाएँगे रूल के हिसाब से वॉचिंग। फिर फिल्में आ रहा है तो आप लिखेंगे मूवीज़, फिर से ज़्यादा के लिए आप टू लिखेंगे, और फिर अगेन फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी आ रहा है तो भाई पढ़ना, तो आप लिखेंगे यहाँ पे रीडिंग। तो ये हुआ some students prefer watching movies to reading. Next है रवि पढ़ने से ज़्यादा खेलना पसंद करता है। तो रवि इसमें क्या है सब्जेक्ट, तो आप लिखेंगे रवि। अब क्योंकि रवि जो है वो एक वचन है, सिंगुलर है, तो आप लिखेंगे रवि PREFERS, और फिर पसंद करना के लिए आपने लिख दिया। अब क्या आ रहा है खेलना, तो आप लिखेंगे प्लेइंग, फिर से ज़्यादा के लिए क्या लिखेंगे टू, फिर पढ़ने यानी रीडिंग। नेक्स्ट है मैं चाय पीने से ज़्यादा कॉफ़ी पीना पसंद करता हूँ, तो आप लिखेंगे मैं यानी आई, और आई के साथ प्रीफर, फिर पीना के लिए ड्रिंकिंग नहीं आएगा क्योंकि गर्म चीज़ है इसलिए हम टेकिंग लिखेंगे, फिर कॉफ़ी, कॉफ़ी से ज़्यादा के लिए टू, फिर चाय पीने तो आप लिखेंगे टेकिंग टी। तो ठंडी चीज़ के लिए ड्रिंक, गर्म चीज़ के लिए टेक। नेक्स्ट है हम टीवी देखने से ज़्यादा संगीत सुनना पसंद करते हैं, तो आप लिखेंगे हम के लिए वी प्रीफर, और सुनना लिसनिंग, संगीत लिसनिंग टू म्यूज़िक से ज़्यादा के लिए टू, और टीवी देखने वॉचिंग टीवी। तो ये प्रेजेंट पार्ट था। अब देखेंगे पास्ट, क्योंकि पास्ट है तो रूल ज़रूर थोड़ा सा बदलेगा।
तो रूल हुआ subject plus PREFERRED plus first form के साथ आईएनजी, फिर ऑब्जेक्ट, फिर टू, फिर फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी दोबारा और फिर ऑब्जेक्ट। पहचान है से ज़्यादा पसंद करता था या से अधिक पसंद करता था। एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ विद्यार्थी पढ़ने से ज़्यादा फिल्में देखना पसंद करते थे। अब आ गया ना ते थे, तो ये हम इस वाले रूल यानी पास्ट वाले रूल में ले जाएंगे। तो कुछ विद्यार्थी यानी सम स्टूडेंट, फिर PREFERRED, देखना वॉचिंग, फिल्में मूवीज़, से ज़्यादा के लिए टू और पढ़ने यानी रीडिंग। नेक्स्ट है, रवि पढ़ने से ज़्यादा खेलना पसंद करता था, यानी पास्ट है तो आप लिखेंगे रवि PREFERRED पसंद करना, खेलना प्लेइंग, से ज़्यादा के लिए टू, फिर पढ़ने रीडिंग। नेक्स्ट है, मेरा दोस्त शहर में रहने से ज़्यादा गांव में रहना पसंद करता था। तो मेरा दोस्त आप लिखेंगे my friend, फिर वही पसंद करना के लिए PREFERRED, फिर रहना के लिए लिविंग, और गांव में इन द विलेज, और से ज़्यादा यानी टू, फिर आ रहा है रहने तो लिविंग, और शहर में इन द सिटी। नेक्स्ट है, मैं चाय पीने से ज़्यादा कॉफ़ी पीना पसंद करता था। तो आप लिखेंगे मैं आई पसंद करता था के लिए PREFERRED, फिर पीना के लिए टेकिंग, कॉफ़ी से ज़्यादा के लिए टू, और चाय पीने तो आप लिखेंगे टेकिंग टी। तो उम्मीद है ये लेसन आपको समझ में आया होगा। इसी तरह की और वीडियोज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाएं, उसको देखें। ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ये आपको हर जगह पे दिखाई देगा, सुनाई देगा, इंग्लिश स्पीकिंग के अंदर, रिटर्न के अंदर, न्यूज़पेपर के अंदर, बुक्स में। तो इसको आप हल्के में ना लें, इसको आप पढ़ें और अपनी नॉलेज इम्प्रूव करें, और ये जब भी समय पड़े तो इन स्ट्रक्चर्स को यूज़ करें। इसके अलावा अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आपको राइटिंग सेक्शन में कोई समस्या है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। उसमें आपको notice, report, article, debate, speech, poster, या अगर आप टेंथ या नाइन्थ में हैं तो आपको editing, jumble word, gap filling, story writing, ये सब आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आइए फिर उसके बाद मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Okay friends, bye.